Hello friends, welcome back to my channel. नमस्ते, राधे राधे। तो चलिए आज एक यूनिक रेसिपी लेकर आए हैं। इंस्टेंट बनने वाली स्नैक्स की रेसिपी है। तो इस स्नैक्स को बनाने के लिए हमें ये सारे Ingredients चाहिए होंगे। इन सब चीज़ों को हमने ऐसे चॉप्ड कर लिया है। अच्छे से आप धुल के साफ़ कर लें। आलू को इस तरह से आपने चॉप करना है। फिर ये मेथी है, मेथी के पत्ते को अच्छे साफ़ करके और हमने ऐसे चॉप कर लिया है। और ये कुछ प्याज है, उसे भी चॉप कर लिया है। ये गार्लिक है, उसे भी चॉप करके और ये है धनिया के पत्ते, उसे भी चॉप करके सारी चीज़ें मिला ली हैं। और उसमें डाला एक चम्मच के करीब जीरा और हाफ़ चम्मच नमक। नमक हम अभी स्टेज पे थोड़ा कम ही डालेंगे। और हमने इसमें ऐड कर दिया एक कटोरी बेसन एंड चार चम्मच के करीब सूजी। इन सभी को हम अच्छे से मिलाएँगे। मिलाने के बाद अगर ज़रूरत पड़े तो हम इसमें पानी ऐड करेंगे, थोड़ा सा, बहुत ही कम। आपको इसको बैटर नहीं बनाना है, इसको हार्ड डो बना करके तैयार करना है इस तरह से। तो ये हमारा थोड़ा तैयार हो चुका है, थोड़ी देर तक के लिए इसको रेस्ट पे रखेंगे ताकि सूजी जो है वो फूल जाए। तो रेस्ट हो चुका है दस मिनट करीब, अब ये बनने के लिए तैयार है। तो हम इसे निकाल लेंगे और अच्छे से मिला लेंगे और इसको अच्छे से मिलाकर थोड़ा इसमें नमक और हल्दी ऐड करेंगे। फिर से हम इसे अच्छे से एक तरह से मिला लेंगे। मिलाने के बाद हम इसके छोटे-छोटे, आप जिस भी साइज़ के चाहो तो बना सकते हो। मैं इसको सर्कल राउंड टाइप से बनाऊंगी। तो आप थोड़ा हाथ में पानी लगा लीजिए, पानी लगा के इसको सर्कल राउंड टाइप से बना लीजिए। ऐसे सारे बन करके तैयार हो गए हैं। अब हम इन्हें चलते हैं फ्राई करते हैं। आप चाहो तो इसे सेलो फ्राई भी कर सकते हो। तो हमारा तेल गरम हो चुका है। अब हम इसमें एक एक करके सारी ये टिक्कियाँ डाल देंगे। ये सारी डालकर हम इसे लो टू मीडियम फ्लेम पे ही रखेंगे ताकि इसमें जो भी हमने आलू वगैरह डाले हुए हैं कट करके वो सारे अंदर से अच्छे से पक जाए। तो एकदम मीडियम फ्लेम पे ही हमें इसे धीरे-धीरे सिकने देना है। तो ये देखिए ब्राउन हो चुके हैं। अब हम इन्हें ऐसे निकाल लेंगे। ऐसे करके हम नेक्स्ट स्टेप में भी इसे डाल के और मीडियम फ्लेम पर ही छोड़ देंगे ताकि ये आराम से पक जाए। इसको आप हाई फ्लेम पे अगर पकाएंगे तो ये बिल्कुल भी अच्छे नहीं बनेंगे और अंदर इसे तो ये हमारे सरले बनकर तैयार हैं। तो आप भी ज़रूर बनाइए और अपने अनुभव हमारे साथ शेयर करिए। हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें।